सेदी में हें, बेनी सेदी, एक हाग एक दे दूजे में थे एक दिल जे से अलग थाला, एक दिल जे से जुदा जुदा कहने को है एक जानोंगर, फिर भी रहती है खफाफा, unions, तुम अगिर हर बात में, मुझे यू ऐसे कहती Jeanne Cha, और मुझे पर तु पता चलना चाहिए ना कि हम कर गयार है हम ना जट मारने का ओफिस खोल रहे हैं तुम्हें नहीं नहीं पता हम क्या करने लगे हैं अच्छा अच्छा तो हम ऐसे रिष्टे करवाएंगे मुझे मुख्तियार साब ने बेजा है ओ अच्छा मुख्तियार साब अच्छा मुझे अपना नाम बताया था लेकिन मुझे शाहिए याद दी रहा मुझे एक हैंसम देशिंग खाते पीते घराने का रोमेंटिक सा रिष्टा चाहिए तो बैठो जी उठीना जाना पहले बात तो सुन लो फिर अपना चीची जासा मूँ खोल लेना तो जी बात ऐसी है कि हमारी पहली शर्ट ये है कि शादी से पहले आपने मेरे पुद्दर के अकाउट में पचास लाग ट्रासफर करना है और ये बात ना हमारे बीच में रहनी चाहिए पचास लाग? लेकिन क्यूँ? अब जाहिर सी बात है अमरीका जाने के लिए आपको कुछ नो कुछ खर्चा तो करना ही होगा ना? वो तो ठीक है लेकिन अगर अमेरिका हो ले जा रहे है तो खर्चा में क्यूं करें? अमरीका में रहने वाले सब भी ऐसे ही होते हैं आउंटी आउंटी? में अमीrat मतलब है मैम् oraz ना वो किसी पर इसान करती हैं और ना वो किसी का इसान लेना पसंद करती हैं और सबसे बड़ी बात ये है कि वहाँ पे म्या बीपी तक दोनों अपनापना खर्चा खुद ही करती हैं और पहरे आपके हबी वी तो येह चाहते हैं ना? अब आपके होने वाले वो तो फिर अगर आपको शर्ट मन्जूर है तो जानी आप कहरे हैं कि शादी के बाद वो अमेरिका चले जाएंगे तो इस पर जितना खर्चा आएगा वो हम दोनों को वर्दाश्ट करना पड़ेगा यही कहा ना आपने? जी जी बिल्कुल और इस सिंसले में आप उनसे कोई बात करेंगे और ना ही वो आप से करेंगे राइट? लड़के का नाम के है, खानदान के है, क्या करते है, कट-कट के है, मुझे ये भी तो बताएंगे ना लड़का? बस ये समझने के बना-बनाया फिल्मी हीरो है दिखने में बिल्कुल शारू खान जैसा बोलने में सल्मान खान जैसा चलने में रिति क्रोशन जैसा और भागने में शवकत चीमा जैसा जी? मेरा मतलब है कि कद्मय अमिता बच्चुन जैसा और रंगत में बिलकुल अमानत चंड जैसा क्या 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 कवे जैसा ने ने इसका मतलब है कि हाफ ब्राउन यानि चॉकलेट हीरो जाद उसकी पठान है यही उसकी पेचान है करेगा कारोबार बाहर जाकर लेकिन इससे पहले आपको दुलहन बनाकर इस उमर में आपको शर्म से ज़्यादा खाजी आनी जाहिए लड़के का नाके हबी ज़रा हबी एक कह कर तो दिखाए हब हब हबी आपको रिष्टा मनजूर है आपको इतना शर्माने से लग रहे कि आपको रिष्टा कुछ जदा ही मनजूर है तो फिर मैं उन्ही कॉल करके ना सारी चीज़े फाइनल कर लेती हूं माशाल आप तो बड़ा शर्मा रही हैं तो फिर हमारी कमिशन पकी इतने नेक काम की इतने कमिशन लेंगे या तुम्रे क्या रोज़दारों वाला मूव बनाया हूआ है जबकि रोज़ों से तो तुम्हारा दूर्दा कोई तालोग ही नहीं है हर वक ना जली कटी सुनाना जरूरी नहीं होता अच्छा ये बताओ हुआ क्या है यार सुबा से ये वक्त हो क्या है अभी तो कोई क्लाइन में आया रिष्टे के लिए हम एक रिष्टे पर डिपेंड नहीं कर सकते वैसे यार वो जो श्रकीला, श्रकूर, शिकवा और वो जो टहनी नुमा अंकल है उनके रिष्टे से तो हमें काफी से पैसे बच जाएंगे तो फिर किसी ओर रिष्टे के जंजर्ट में पढ़ने की जुरूरत की है भी तो हम ना कभी बिजनस माई नहीं हो सकती और अब आगे से कुछ बोलना मत, मैं पहली ही बहुत परिशान हो तुम कब परिशान नहीं होती? मैंडी, जल्दी से एक्टे बचो, एक लाइन टार बहुत एंसुम है बहुत की? हाँ, जाद एक्साइटिट नहोँ आई नहीं से बैठे मैंडी, देखो ना, कितना एक्टे के मुझे, कितना हंसुम है मुझे ऐसे नक्रोमाली लडकी बहुत मसंद है सर, तदा शोही नहोँ, पाइंट की बात करो सर, आप यखीरिन यहाँ कोई रिष्टे के लिए आये होंगे तो बताएं, आपको कैसी लडकी चाहिए, मेरे जैसी या फिर, मेरे जैसी आपको मेरे जैसी ही लडकी पसंद है, तो मैं ही क्यों नहीं यह तुम नहीं के चीप रूमेंस स्टार्ट की होगा है, यह तो दसी बुंगा लग रहा है, किसी बात तो कोई जवाब भी नहीं दे रहा श्रॉप मंधी सर, आप अपना नेम, यह जो प्रोफेस्शन बताएं, ताके हम आपके मताबिक कोई रिष्टा ढूंडे और आप इतने हैंसम हैं, तो जरूर आपकी दिमांज भी होंगी सर, आप कुछ बोले न, आपकी सुरीली आवाज सुनने को लोग बेताब है, प्लीज कुछ बोले सर, यह यहां है सर, आप अपनी सुरीली आवाज में अपना नाम भी बता दे सर, आप मेरे नाम अरे मेरे रिष्टा, अरे सुनो अरे रोमियो की जूलिट कहा है यार यार मैंडी, यह क्या था? रोमियो, तुम्हारा रोमियो मैंडी, तुम्ही उससे डील करो, आने तो नी जाना उसके सामने क्यों अब क्या हुआ, पहले तो वो तुम्हें बोड़ा हैंसम लग रहा था और डैशिंग भी मुझे क्या पता था कि आईफोन के पैकिंग में से नोकिया निकलाएगा मैंडी, मैं तुम्हारे साथ सूट बहुत करेगा मैंडी, मैं तुम्हारे साथ अच्छा बस जदा बाते करने की जूरुएत नहीं है, अब जाओ और उससे बात करो बुरी बात है यार, ऐसे किसी को ट्रीट करना वो जैसा भी उसे इल्ला पाक नहीं बिनाया है ना और फिर हमारा बिजनस भी तो इसी तरग है ना यहां पे इस तरग के लोग तो आते जाते रहेंगे क्यूंके शादिकार मान तो सबी को होता है ना नहीं बिचारी संडी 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 उठी यार मैंडी मैंडी क्या मुसीबत है मुझे ना तुमसे ने एक बात पूछनी है तो सुबह पूछ ले ना सुबह तुमने सुसाइड तो नहीं कर देनी ना अला ले फिरे मैं खुदकुशी करूँ मैं क्यो करूँ मैं तुम्हाली तरग मेंटर नहीं मैंने ऐसा तो नहीं का कहा तो नहीं लेकिन तुम्हाना मतलब तो यही था अच्छा मैं तुम्हें एक एड्वाइज दू क्या? यही कि तुम ना किसी स्पेशलिस डॉक्टर से अपना चेक अप करवाओ क्यों? मुझे क्या हुआ है? ब्लॉड प्रेशर मुझे लगता है तुम्हें ना ब्लॉड प्रेशर की बिमारी गाए मैं यह चुप कर जा मुझे सोने दो अच्छा यह तो बताओ कि तुमने हैबट और मिशी को बाहर बिजवाने का शोशा क्यों छोड़ा है? जबके शादी तो उनकी वैसे भी हो सकती है गूफ लड़की लोकल शादी के मैरिज बियोरो वालों को बहुत कम पैसे मिलते हैं और वो भी बड़ी मुश्किल से तो और यह जो बहरुने मुल्क बाली शादी होती है ना इनमें लोकल शादियों से डबल कमिशन होता है क्योंके दुनों पार्टियां ही स्ट्रॊंग होती है वाँ? तो हम हैबर और मिश्की शादी का कितना कमिशन लेंगे? पांच हैबर से और पांच मिश्की से और एक बड़ा खांचा लगाएंगे ऑस payment में से जो हैबत मिशी को और मिशी हैबत को देने के लिए हमें देगी और इससे प्रॉबर्ली हम पंदरा बीस लाग तो कमा ही लेंगे वाय यार, क्या बात है एक ही शादी से पंदरा बीस लाग, फिंटास्टिक लेकिन अगर उन दौनों ने एक दूसुरे से पूख लिया तो तो पूख लें, वैसे भी इस बार तो पूछने ऊछने का कोई चांस में लगता मुझे लेकिन यार, अगर बाहर जा के पूछ लिया फिर, यार पूछ लें वैसे भी उन्होंने कौन सा वापस आ जाना है होगे तुम्हार सवाल, सोजा ओ, मुझे भी सोने दूँ हेलो मिशी, कैसी आँ? मैं बिल्कुल ठीक, एकदम फैंटास्टिक अब जी, तो मैंने आपसे पूछना था कि आप जल से जल शादी कप कर सकती है ये मैं नहीं, आपके होने वाले उन्हों पूछ रहे थे जी, नहीं नहीं, ज्यादा तयारिया करने की जरुरत नहीं है बस आपने गवाहों को अपने साथ लेकर आना है और निकाह आपका हमारे ओफिस में अदा होगा जी, नहीं, नहीं, ये तो उन्हीं का सिजेशन है अब तैसल आपको तो पता है कि आजकर लोग लव मैरिश पे कहां मानते हैं तो हैबद जी की फैमिल में भी कुछ ऐसे लोग हैं जिनको आप बिल्कुल पसंद नहीं है तो एक दफ़ा जब आप लोगों का निकाह हो जाएगा ना तो फिर सब के मूँ वैसे बंद हो जाने है जी तो फिर मैं अकर आपको सही लगता तो मैं भैबर जी को फोन करके बता दूँ जी एक मिलेट वो जो हमारी कमिशन और लोगे की जो पेमिंट की बात हुई थी वो तो याद है ना आपको अले नहीं नहीं पैसो की क्या बात है मुझे तो बड़ी खुशी आपके निकाह की बस मैं कह रही थी कि निकाह से पहले ना पेमिंट अगर आप कर देती तो जी जी तो फिर ड़न हो गया मैं एहवर जी को कॉल करके बता देती हूँ और आप लोग भी त्यारिया कर लें तैंक यू सो मुझ तो बस आप अपना ख्याल रखें हांके दूलन है आप जी जी ओके जी भाई मैनी मैनी जल्दी आओ यहां मैनी क्या है चिलाना बंद करो नाष्टा भी तयार हो रहे है नाष्टे को मारो गोली वो जो मैनी फरी की शादी पर ड्रेस पहना था ना वो प्रेस कर दो और अपने भी कोई धंक से कपड़े निकालो क्योंकि हमने एक फॉंक्शन अटेंट करना है फॉंक्शन? लेकिन कैसा फॉंक्शन? है बच खान और मिशी के निकाह का फॉंक्शन क्या? इतनी जल्दी? बेवकूफ उनका जल्दी निकाह करेंगे तब ही तो माल हमारे हाथ में आएगा ना? अच्छा लेकिन निकाह है कितने बचे और जाना कहाए? ओफॉंक्शन तो हमारे ओफिस में ही है और फंक्शन से पहले हम लकपती बन जाएंगे लक पती आफिस में निकाह भी हो रुखसती भी अब ही सिरफ हम उनका निकाह कराएंगे और जैसे उनके जाने का बंदोबस होगा उससे एक दिन पहले हम उनकी रुखसती कर देंगे यार लेकिन अगर हैबद खान ने जिद की कि उसे निकाह के साथ रुखसती भी चाहिए तो फिर फोन करके निकाह की टाइमिंग्स फाइनल कर लेती हूँ जल्दी जाओ मुझे बहुत भूख लेगी जाओ नाश्ता बनाओ लेकिन यार बरात में होगा कौन-कौन मैंडी गो आई का कौन-कौन सवाल ही नहीं खत्तम होते तुमारे जाओ एलो यह ले उतने ही है जितने आपने कहा था राइट और हमारा कमिशन वो तो मैं भी पॉलर जाओंगी ना तो वाफसी में एट्यम से निकलबाती लाओंगी मतलब पॉलर के जाएंगी आप हमारे यहां हर किसम की सहूलत मौजूद है मैंडी इन्हें अंदर ले जाओ और इतनी प्यारी दूलर बनाओ कि इनका दूला यह देखता रह जाएं वो तो इन्हें वैसे भी देखते ही रह जाएंगे क्यों सेंडी से ही कहा ना मैंने हाना हाना हुपला अब तो हम कुछ कहपी नहीं सकते हेलो हैबद खान साब आप कहा रहेंगें आपकी दूलर तयार हो रही है जी आप भी तयार हो रहे हैं अच्छा-च्छा अच्छले ठीक है तो फिर मैंने पूछना था कि आपके साथ कितने लोग आ रहे हैं इतनी देड लगा दिया आपने लेकिन आप निकाफ हुआ को नी लेकर आए वो एक जनादा पडाने गय हुए है अभी थोड़ी देर में आ जाएंगे पहले आप मुझे ये बताए वो मेरे होने वाली कहा है आप पहले मुझे ये बताए कि वो कहा है ये रही आपकी इमानत गिनने आपकी कमिशन पांच लाख रुपया है इसमें पूरी सर आप कैसी बाते करें आप हमें पूरा इतबार है इन्हें गिनने की कोई ज़रूरत नहीं है मुझे पता है ये पूरे ही होंगे आप ये बताएं कि जो मैंने आपको समझाया था निकाह के बारे में वो तो आप समझ गया है ना? मैं समझ गया हूं निकाह अभी और एट दी जाने से पहले रुकसिती बिल्कु ठीक आप ले और वो वीजा वागेरा मेरी बात हो गई है आप मुझे उनका पासपोर्ट दे रे बाकी सब कुछ हो जाएगा वो ज़दी से उन्हें आप बुला रहे अब कितना टाइम लगेगा इससे रह नहीं जारा जी जी आए आए ज़रा निजाकर से जी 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 आए आए सेंडी दुलहन तयार है निकाह शुरू करे सर आए आप पर छुड़ी भे जल्दी आए जी तो निकाह शुरू करें कैसे शुरू करें मौंजी साहब कहा रहते अब तो देदार करवादे और किसना इंतुदार करवाएंगी अरे ये तो हैबद तुम मेरम साहब अफल अब क्या वे दूसरे को पहले से जान दी है ये हबद तो मेरा मुलाजिम है जो मेरे घर से पैसे और जेवराद चोरी करके भाग गया था ये जूट में हो रही है जूट में नहीं तुम बोल रहे हबद मैंने तुम्हें मुलाजिम की बजाए में घर का एक फर्च संजो और तुम जले भी साम की तरह मुझे ज़स्ते रही हो मेरे घर से पैसे और जेवराद चोरी करके भाग गे तुम निकालो मेरे पैसे और जेवराद नहीं तो गला घूंट के अभी तुम्हें यही तफन कर दूगी मैं पैसे मेरे पास नहीं वो इनके पास है क्या यह भी तुम्हारे साथ मिली होगी इन्हों मैंसे पचास लाग रुपया और कमीशन लिए अच्छा तुमसे भी वो सुने बात यह के वो संडी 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 वो कसम से मैंने गुछ भी नहीं यह तो संडी और तो मैं तुम्हें ऐसा मज़ा चिखाऊंगी कि तुम सुनी जिंदगी याद रखोगी तुम हम जैसे लोगों के जजबात से खेलके उसे पैसे बटोरती हो ठीर जो जरा वेनी